हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका हमारी आज की इस नई वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि आपको हमने अपनी पिछली वीडियो में Galilean transformations में ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ पोजीशन और ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ डिस्टेंस या फिर लेंथ के बारे में बताया था। तो देखिए, एक बार हम इसको देख लेते हैं कि हमारे पास क्या-क्या Transformation equations आई थी। तो देखिए, हमारे पास ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ पोजीशन में क्या equations आई थी। देखिए, y is equals to y prime था, z is equals to z prime था, t is equals to t prime था, क्योंकि यहाँ पर जो ये s prime frame है ये x axis के अलॉन्ग कांस्टेंट velocity v से चल रहा है। तो यहाँ पर सिर्फ x axis में ही हमें equation मिली थी और वो थी x prime is equals to x minus v t। ये v क्या था? ये v था जिस velocity से s prime frame x axis के अलॉन्ग मूव कर रहा है, और यहाँ पर t है टाइम। तो यहाँ पर हमारे पास जब हमने डिस्टेंस की बात की थी, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ डिस्टेंस की, तो यहाँ पर हमें मिला था कि delta x prime is equals to delta x। मतलब कि अगर हम कोई भी ऑब्जेक्ट लेते हैं तो अगर हम उसके लेंथ को मेजर करें या फिर उसका डिस्टेंस हम देखें किसी भी पॉइंट से, सिंप्लिसिटी के लिए हम यहाँ पर ओरिजिन की बात करते हैं। अगर हम एक कोई भी पॉइंट ए ले लेते हैं, इसका अगर हम डिस्टेंस देखें ओरिजिन से एस फ्रेम में, एस फ्रेम में और एस प्राइम फ्रेम में, तो इसमें कोई भी डिफरेंस हमें देखने को नहीं मिलेगा। इसी तरह अगर हम कोई ऑब्जेक्ट लेते हैं और उसके लेंथ को हम मेजर करते हैं एस फ्रेम में और एस प्राइम फ्रेम में, तो हमें यहाँ से मिलता है delta L prime is equals to delta L, मतलब length in S prime frame is equals to length in S frame, या फिर इसको हम simply L prime is equals to L लिख सकते हैं। तो आज हम यहाँ पर Transformation of velocity के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने पिछला लेक्चर नहीं देखा है तो आप एक बार उस लेक्चर को देखकर आइए, क्योंकि यहाँ पर transformation of velocity transformation of position से ही रिलेटेड है। यहाँ पर हम, हमने आपको equations तो बता ही दी है कि हमें क्या-क्या मिली थी, ये सब कि हमें क्या-क्या Transformation equations मिली थी, पर आप एक बार अगर वो वीडियो देखकर आएंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा, या फिर अगर आपने कहीं और से भी पढ़ा हुआ है तो आप यहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं। तो देखिए, हम स्टार्ट करते हैं Transformation of velocity.
तो देखिए, जैसा कि आपको हमने बताया था कि हमारे पास पोजीशन के लिए Transformation equation सिर्फ एक्स एक्सिस में ही आई थी, और वो भी क्या थी कि x prime is equals to x minus v t. दोस्तों देखिए, जैसा कि हम जानते हैं कि velocity इज, जैसा कि हमने पढ़ा हुआ है कि v is equals to d x by d t, मतलब rate of change of displacement with time, इसी को हम बोलते हैं velocity. तो जैसा कि हमने देखा था कि हमारे पास सिर्फ एक्स एक्सिस में ही Transformation equation आई थी, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं, यहाँ पर जो हम एस फ्रेम में velocity ले रहे हैं वो यू है। तो देखिए यहाँ पर हम क्या कंसिडर करते हैं कि जैसे कि ये एस फ्रेम है, ये एस प्राइम फ्रेम है, तो यहाँ पर हम कंसिडर करते हैं कि यहाँ पर दो ऑब्जर्वर्स हैं, एक इस फ्रेम में है, एक इस फ्रेम में है। तो देखिए यहाँ पर हमें Transformation of velocity निकालने के लिए यहाँ पर हम एज्यूम करते हैं कि यहाँ पर कोई एक पार्टिकल है, पी नाम देते हैं हम इस पार्टिकल को। तो देखिए यहाँ पर ये पार्टिकल मूव कर रहा होगा, मतलब इसकी कुछ velocity होगी। तो अब हमें ये देखना है कि यहाँ पर जैसे कि दो ऑब्जर्वर्स हैं, एस प्राइम फ्रेम में एक ऑब्जर्वर है और एस फ्रेम में एक ऑब्जर्वर है। तो हम ये देखना चाहते हैं कि इस पार्टिकल पी की velocity इस ऑब्जर्वर को क्या दिखेगी, जो एस प्राइम फ्रेम में है, हम इस ऑब्जर्वर को ओ प्राइम बोल देते हैं, और जो एस फ्रेम में है उस ऑब्जर्वर को ओ बोल देते हैं। तो इन दोनों ऑब्जर्वर्स को इस पार्टिकल पी की क्या-क्या velocity देखने को मिलेगी, हम ये देखना चाह रहे हैं। तो देखिए आप जैसा याद कर पा रहे होंगे कि जब हमने Transformation of position की थी तो हमने एक पार्टिकल लिया था, लेकिन वो रेस्ट में था और हम उसकी पोजीशन देख रहे थे एस फ्रेम में और एस प्राइम फ्रेम में। तो यहाँ पर velocity निकालने के लिए हम यहाँ पर ये पार्टिकल एज्यूम कर रहे हैं और साथ ही साथ इस पार्टिकल की कुछ velocity भी है। तो अब हम यही देखना चाह रहे हैं कि यहाँ पर ये ओ प्राइम ऑब्जर्वर को इसकी क्या velocity दिखेगी, वहीं ये जो ऑब्जर्वर एस फ्रेम रीजन में बैठा हुआ है इसको क्या इसकी velocity दिखेगी। तो आइए देखते हैं, देखते हैं कि इसका क्या आता है हमारे पास Transformation equation. तो देखिए v is equal to d x by d t होता है, हम सभी जानते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ से एस फ्रेम की velocity निकालते हैं एक बार हम, मतलब उस की velocity एस फ्रेम के रिस्पेक्ट में क्या होगी ये निकालते हैं। देखिए तो u is equals to delta x by delta t. तो अब डेल्टा x को हम लिख सकते हैं x two minus x one, जैसा कि आपको हमने पोजीशन के केस में बताया था। जब हम ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ डिस्टेंस या लेंथ कर रहे थे तब भी हमने यहाँ पर डिस्टेंस के लिए delta x is equals to x two minus x one किया था। इसी तरह delta t is equals to t two minus T one हो जाएगा।
अब देखिए, अब जैसा कि ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ पोजीशन ने हमें ये बताया था कि x is equals to x prime plus v t, तो यहाँ से x2 की वैल्यू क्या हो जाएगी, x two is equals to x two prime plus v t two prime, ठीक। इसी तरह x1 की हो जाएगी x one prime plus v into t one prime, और यहाँ पर t one is equals to t one prime होगा, t two is equals to t two prime होगा। अब दोस्तों ऐसा क्यों है, देखिए जब हमने ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ पोजीशन के लिए किया था तब यहाँ पर हमें t is equals to t prime मिला था, इसीलिए यहाँ पर हम डायरेक्टली इसको ऐसा कह रहे हैं, तो इसीलिए हम इसको डायरेक्टली यहाँ से कर रहे हैं कि t is equals to t prime था तो t one prime is equals to t one और t two prime is equals to t two, हम ऐसा कह सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, देखिए इस इक्वेशन को हम इक्वेशन वन कह देते हैं। अब इसमें हम वैल्यूज डालनी है और हमारा आंसर यहाँ से आ जाएगा। देखिए u की वैल्यू क्या है, देखिए u is equals to x two की वैल्यू हमने लिख दी x two prime plus v into t two prime minus x one की वैल्यू हो गई x one prime plus v into t one prime. दोस्तों ब्रैकेट जरूर लगाइएगा वरना मिस्टेक हो सकती है। Divided by delta t is t two minus t one, तो टी टू की वैल्यू हम टी टू प्राइम लिख देते हैं और यहाँ पर टी वन की वैल्यू हम टी वन प्राइम लिख देते हैं। यहाँ से हम क्या करते हैं, ये x two prime minus x one prime हो गया और ये t one t two prime minus t one prime, इसको हम यहाँ पर अलग कर लेते हैं। इन दोनों टर्म्स को हम अलग अलग कर लेते हैं, इस टर्म को और इस टर्म को हम अलग अलग कर लेते हैं। देखिए ये हो जाएगा x two prime minus x one prime divided by t two prime minus t one prime. तो देखिए यहाँ से हमारे पास आ गया x two prime minus x one prime को हम डेल्टा एक्स प्राइम लिख सकते हैं, वहीं t two prime minus t one prime को हम डेल्टा टी प्राइम लिख सकते हैं। और यहाँ से ये कैंसिल आउट हो गया t two prime minus t one prime ऊपर नीचे, और यहाँ पर बचा वी। तो देखिए दोस्तों delta x prime upon delta t prime, तो इसको हम क्या you prime लिख सकते हैं? जी हाँ लिख सकते हैं, क्योंकि rate of change of displacement is velocity. तो इसलिए यहाँ से हमारे पास आ जाएगा u is equals to u prime plus v। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये हम s prime से s prime से s में जा रहे हैं, तो यहाँ पर हमें ट्रांसफॉर्मेशन मिल रही है u is equals to u prime plus v। और अगर हमें s frame से s prime frame में जाना है तो हमारे पास ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशंस आएंगी u prime is equals to u minus v। दोस्तों इसको हम इनवर्स ट्रांसफॉर्मेशंस भी बोलते हैं।
इसको हम इनवर्स ट्रांसफॉर्मेशंस भी बोलते हैं, inverse transformation of velocity. तो देखिए दोस्तों, जैसा कि हमने अभी किया था कि u is equals to delta x upon delta t, यहां से हमने Transformation of velocity निकाली थी। तो दोस्तों अब हम इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं कि जैसा कि हमने अपनी पोजीशन के लिए इक्वेशन निकाली थी, देखिए r prime is equals to r vector minus v t, ये Transformation of position थी। तो यहां से हम क्या कर सकते हैं, अगर इस पूरी इक्वेशन को हम टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करें तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा d r prime upon d t is equals to d r upon t is equals to d r upon d t minus v into d t upon d t. अब देखिए दोस्तों, ये जो v है इसको ध्यान रखना है कि ये v कांस्टेंट velocity है, इसलिए इसका डिफ्रेंसिएशन नहीं होगा। तो ये बाहर आ गया, ये चीज हो जाएगी हमारे पास d t upon d t. अब देखिए इसको हम सीधे लिख सकते हैं, ये d r prime upon d t हो जाएगा u prime, क्योंकि rate of change of position with respect to time is velocity. तो यहाँ पर ये हो जाएगा u prime is equals to d r upon d t को हम लिख देंगे u, u vector minus v, क्योंकि d t upon d t क्या हो जाएगा वन। तो हमारे पास यहाँ से भी आ गया सीधे कि u prime is equals to u minus v. तो हमारे पास दोनों ही तरीके हैं, हम किसी भी तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हमें कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर ये u prime क्या है, देखिए u prime क्या है, velocity of an object measured in S prime frame, मतलब किसी ऑब्जेक्ट की velocity जो S प्राइम फ्रेम में मेजर हुई है वो है u prime. उसी तरह u क्या है, velocity of an object measured in S frame. S frame में जो velocity मेजर की गई है वो है u। उसी तरह ये v तो हम जानते ही हैं कि velocity of S prime frame है, मतलब S prime frame S frame के रिस्पेक्ट में जिस velocity से मूव करता है वो velocity है v, और ये v कांस्टेंट velocity होती है। तो देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज है, देखिए यहाँ पर हम एस से एस प्राइम में जा रहे थे। और अगर इसकी इनवर्स ट्रांसफॉर्मेशन हमें चाहिए, मतलब कि अगर हम एस प्राइम से एस में जाना चाहते हैं, तो हमारे पास ट्रांसफॉर्मेशन आएगी u is equals to u prime plus v। अब देखिए ये हमारे पास equation 1 है, ये equation 2 है। इन दोनों ही equation को हम कहते हैं Galilean law of addition of velocities. अब इसका ध्यान रखिएगा, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, पेपर में आ सकता है, तो आप इसको ध्यान रखिएगा कि ये जो equation of velocities होती है, Transformation equation for velocities होती है, तो इसको हम Galilean law of addition of velocities के नाम से भी जानते हैं। और देखिए यहाँ पर हमें एक चीज और क्या मिली यहाँ पर कि velocities observed by an observer in two frame of reference are not same. मतलब कि अगर हम सेम velocity को दो अलग-अलग फ्रेम्स में देखते हैं, एक एस फ्रेम में एक एस प्राइम फ्रेम में, तो दोस्तों वो सेम तो बिल्कुल भी नहीं होंगी। सेम नहीं है इसका मतलब कि वो वेरिएंट क्वांटिटीज है, मतलब इनवेरिएंट नहीं है। देखिए इनवेरिएंट का मतलब समझिए जो चेंज नहीं होती है। तो यहां से हमें ये पता चला कि जो velocity है वो चेंज होती है, तो मतलब velocity एक Invariant quantity तो नहीं है Galilean transformations के लिए। तो दोस्तों अब हम चलते हैं Transformation of acceleration की तरफ। तो देखिए दोस्तों ये और भी बहुत ज्यादा इजी है। जैसा कि हमें पता है कि acceleration is rate of change of velocity, तो हम सपोज करते हैं कि जो Acceleration मेजर हुआ है एस फ्रेम में उसको हम ए कह देते हैं, और जो एस प्राइम फ्रेम में मेजर हुआ है उसको ए प्राइम कह देते हैं। तो देखिए हम जैसा कि जानते हैं कि acceleration is rate of change of velocity with time, तो यहां से हम लिख सकते हैं कि a is equals to d u upon d t और a prime is equals to d u prime upon d t. तो देखिए हमारे पास ये equation अभी हमने डिराइव की है कि u prime is equals to u minus v। तो अगर हम इस पूरी equation को t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दें, ये हो जाएगा d u prime upon d t is equals to d u upon d t minus, अब देखिए v का क्या होगा, ये जीरो हो जाएगा क्योंकि v कांस्टेंट velocity है। इस चीज का ध्यान रखिएगा, v कांस्टेंट velocity है, चेंज नहीं हो रही है, इसलिए ये जीरो हो जाएगी। तो यहां से हम सीधे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं a prime, a prime is equals to a। तो दोस्तों यहाँ से एक चीज हमें बहुत इंपॉर्टेंट पता चली कि जो Acceleration होता है वो Galilean transformation में इनवेरिएंट होता है। तो Acceleration Galilean transformations के लिए एक Invariant quantity है। तो दोस्तों अब तक हमें कौन-कौन सी Invariant quantities मिल गई। सबसे पहले हमें मिली थी सबसे पहले हमें मिली थी डिस्टेंस या फिर लेंथ, डिस्टेंस या फिर लेंथ Invariant quantities थी। उसके बाद हमें यहाँ पर मिल गया Acceleration. ये Invariant quantities हमें अभी तक मिली हैं और जो चेंज होती है वो है पोजीशन, पोजीशन चेंज होती है और velocity चेंज होती है, और ये जो है ये इनवेरिएंट है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे हमें और भी बहुत सारी Invariant quantities मिलती जाएंगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और एक कंसेप्ट भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ और Transformation equations के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, अपने पेरेंट्स का ध्यान रखिए, खुश रहिए और मेहनत करते रहिए। और दोस्तों इस चीज़ को आप एक बार रिवाइज भी कर लीजिएगा।